नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है भारत में कोरोना संक्रमितों की संख्या 50 लाग के पार पहुंच गई है चारो तरफ हाहा कार है यूँ तो कोरोना के प्रभाव को कम करने के लिए कई दवाईयां मार्केट में आ गई है लेकिन पूरी दुनिया को इंतिजार है कि व काम चल रहा है जो सेकेंड फेज या थर्ड फेज के ट्राइल के दौर से गुजर रहे हैं लेकिन इस बीच भारत के लिए अच्छी खबर यह है कि रूस की जो कंपनी है फार्मा कंपनी और भारत की जो फार्मा कंपनी है उसके बीच में एक करार हुआ है और उस वो दोनों कंपनीया जो हैं उनका नाम है सौबरन वेल्थ फंड आर्डी आईएफ रसियन डिरेक्ट इन्वेश्मेंट फंड और भारत की जो कंपनी है डाक्टर रेडी इनके बीच में दस करोन डोज लेने का करार हुआ है कहा ये भी जा रहा है कि भारत के और से सभी रेगुलेटरी मंजूरी मिल गई है रूस ने इस वैक्सीन का नाम इस पुतनिक वी दिया है रूसी भासा में इस पुतनिक सब्द का अर्थ होता है सेटलाइट रूस ने ही विसु का पहला सेटलाइट बनाया था उसी के नाम पे इसका नाम इस पुतनिक वी यानि वी से मतलब वैक्सीन र थोड़ा था एक बात के और जानकारी आपको दे दे कि पिछले दिनों ICMR और जो निती आयोग के सदस्य उन्होंने भी बताया था कि इस पुतनिक V को ले करके रूस के साथ भारत की वारता चल रही है और जो भी नॉम्स हैं इस्टेंडर्स हैं उसको पूरा करने के बाद भार भारत को मिल सकती है एक यह अच्छी बात दूसरी बात आपको मैं बता दू कि पिछले दिनों जो आक्सफोर्ड इनर्सिटी और अस्ट्रेजेनका की वैक्सीन थी जो भारत में कोवी सील्ड के नाम से बन रही है उसके ट्राइल को रोक दिया गया था क्योंकि एक वालेंट यह पारत की दो वैक्सीन और इधर यह स्पुत्निक वी और आक्सफोर्ड की जो भारत में कोवी सील्ड के नाम से बननी है यह काफी एडवांस स्टेज में है और बहुत जल्दी भारत को खुस ख़बरी मिल सकती है इस्पुत्निक वी के बारे में बार-बार यही का आ जा आए कि नवंबर दिसंबर तक ये आ जाएगी तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहे हैं हमारा डिजिटल चैनल इन खबर थैंक यू